नमस्कार मैं हुसे धान्त और आपका स्वागत है आरंभ है प्रचंड में जिसमें हम आपको बताएंगे दिन भर की तमाम बड़ी राजनीती ख़बरों के बारे में तो आई शुरू करते हैं 36 गड के चुनाओ में अब रेवाडी और रावडी की एंटरी हो गई है कॉंग्रेश चुनाओ जीतने के लिए लगातार कई लोक dışावने घोषनाएं कर रही है जुनें भाजपा रेवडी की संग्या दे रही है कॉंग्रेस की लगातार घोशना को लेकर रेवडी और रावडी की बहश शुरू हो गई है कॉंग्रेस भाजपा की बाटी गई उद्योग पतियों की सौगात को रवडी बता रही है तो वहीं भाजपा कॉंग्रेस की घोशना को रेवडी करार दिया है रेवडी और रावडी की जंग पर देखिए कॉंग्रेस भाजपा की स्यासी जंग आप दलितों, शोषितों, वंचितों, आदिवासियों, किसानों, मजदूरों के लिए काम कीजिएगा तो उसको भारतिय जलता पार्टी और पुधार मंत्री लोग रेवडी बुलाते हैं और हमने बड़ी मेहनत से, बड़ी लगन से, जीतों कोशिश की है इन लोगों का भला करने के लिए, इन लोगों के लिए काम करने के लिए उसको रेवड़ी बुलाया जाता है लेकिन जो रबड़ी ठाली में परोस परोस कर अडानी जी तक पहुचती है उस पर कोई चर्चा नहीं होती पूरी इवांदारी से हम दें लोगों के लिए काम किया तो वो रेवड़ी है और राख दिन एक करके अडानी जी के लिए काम किया वो रबड़ी है उसकी कुल चर्चा नहीं होगी लेकिन दो मिनिट में मैं पहले ये बताना जरूरी समझती हूँ रबड़ी और रेवड़ी दोनों बाटने से काम नहीं चलेगा जो लोगों की मूल भुस विधाएं हैं लोगों को सड़क चाहिए पानी चाहिए बिजली चाहिए अब प्रधान मंत्री आवास जैसा गरीब व्यक्ती का सपना होता है कि उसका एक अपना घर हो और चतिस गर में सोला लाक ग्रामिनों के और पांच लाक सहरी लोगों के आवास छीनने का पाप किसी ने किया है तो वो भुपेज बगेल जी और कॉंग्रेस पार्टी ने किया है अगर गरीबों का आवास रबडी है तो ये कॉंग्रेस को मुबारक हो कि उनको पीने के लिए पानी, उनको सड़क, उनको अस्पताल, उनको स्कूल अगर इसको वो रबडी मानते हैं क्योंकि एक मात्र पार्टी, भारती जन्ता पार्टी और नरेन मोदी जी के नितित तुमें ये जाती की राजनिती करना है परतु बीजेपी जो है वो गरीब करल्यान की रागनिती कर रही है कि गरीबों का जीमन इस तर्फ उचा उठना चाहिए चानावी राजनीती में जीत का सबसे एहम पैमाना जाती को ही माना जाता है लेकिन मध्यप्रदेश के विधान सभा चुनाओं में ठाकूर ब्राम्हणों की केमेस्ट्री में जाती का ये गड़ित्स फेल होता दिख रहा है 14% से कम आवादी वाले समान वर को 37% उम्मेदवारी मिली है यानि अभी से तै हो गया है कि सरकार चाहे किसी की भी बने सत्ता का सबसे बड़ा शेयर स्वर्ण जाती के पास ही होगा जाती गड़ना का वादा करने वाली कॉंग्रेस ने भी 230 में से 60 सीटों पर ठाकूर और ब्राम्हणों को उम्मेदवार बनाया है बिजेपी ने ऐसा कोई डावा नहीं किया लेकिन उसने भी इनहीं वर्गों को सबसे ज्यादा टिकट दिये हैं देश में आधिकारिक तौर पर जाती का जनगड़ना 1931 में होई थी OBC, ST और SC काटिगरी का सामोहिक डेटा अलग-अलग स्टडीज में सामने आता रहा है लेकिन इन वर्गों की जातियों के बारे में इसपस्ट आंकड़े सरकारी दस्तावेज़ों का हिस्सा नहीं है मद्यप्रदेश विधासभा चुनाव के लिए कॉंग्रेस भाजपा के उमिदवारों की सूची में ये सामने आया है कि प्रदेश की 50 फीसिदी आबादी वाले OBC वर्ग के हिस्से में सिर्फ 26 प्रतिशत टिक्टे आई हैं इसमें भी सबसे ज्यादा हिस्सा लोधी और यादवों का है दोनों पार्टियों की तरफ से सबसे ज्यादा टिकट ठाकुर ब्रामनों को ही मिले हैं SC-ST को उतनी ही टिक्टे मिली हैं जितनी सीटें रिजर्व हैं मद्यप्रदेश पिछड़ा वर्ग आयो की कोर्ट में पेश रिपोर्ट के मुताबिक प्रदेश में 50.09% OBC हैं 21.1% आदिवासी और 15.6% SC हैं विधानसभा में 47 सीटें ST के लिए और 35 सीटें SC वर्ग के लिए रिजर्व हैं मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक साथ पीसिदी मुसलिम हैं देखें विधायक दल नेता चुनता है और देश में या प्रांत में जो विधायक दल होता है वही तय करता है किसको नेता बनाएंगे सवन वन को कॉंग्रेस ने सबसे स्यादा 85 टिकट दिये है जबकि भाजपा ने इस वर्ग के 89 उमीदवारों को मौका दिया है यानि ब्रांभन बनियों को टिकट देने में कॉंग्रेस भाजपा से आगे है पिछड़ा वर्ग आयोग ने आरक्षन के मसले पर दो साल पहले हाई कोर्ट में जो रिपोर्ट पेश की उसमें OBC की आबादी 50.1 फीस्ती बताई गई है हालकि जातियों के आंकडे सारवजनिक नहीं है लेकिन दोनों पार्टी उने सबसे जयादा टिकट लोधी, यादव, कुर्मी और कुश्वा जाती के उमिदवारों को दिये है ऊमा भारती की नाराज़गी के बाद भाजबाने सबसे जयादा 11 लोधी उमिदवार उतारे है कॉंग्रेस ने लोधी और यादव समाज को बराबर साथ साथ सीटे दी है जाती समीगरन पर अब दोनों ही पार्टियों के नेता अपना अपना राग अलाप रहे हैं और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाकर पल्ला जहाट रहे हैं भोपाज से टीवी 24 के लिए पॉलिटिकल एडिटर अतुल विनोत पाठक की रिपोर्ट सब्त रिशियों की गोद में बसे धंतरी जिले की सिहावा विधानसवा सीट में दिल्चस्प मुकाबला नजर आ रहा है आदिवासी वर्ग के लिए आरक्षित इस सीट पर मुख्य मुकाबला भाजपा के श्रवर्म मरकाम और कॉंग्रेस की अंबिका मरकाम के बीच है भाजप गम स्थल होने के साथ साथ जुझारू आदिवासी नेताओं का च्छेत रहा है सिहावा विधान सभा को आदिवासी समूह के लिए आरक्षित करने की मांग को लेकर भानु सोम के नेत्रित्व में सैक्रो आदिवासियों ने राइपूर पैदल कूज किया था इसी की बदौलत 1962 से ही यह सीट अनुसूचित जनजाती के लिए सुरक्षित है हाला कि प्रारंभ से ही यह विधान सभासीट मूल स्वरूप में कॉंग्रेसी विचारधारा का समर्थक रहा है लेकिन 1962 में जनसंग ने और 1977 में जनता पार्टी ने अपना विधायक बनाने में सफलत हासिल की माजबा प्रत्याशी को कुछ हैसे ही प्रदर्शन की उम्मीद है 90 के दशक में सीट पर एक बार फिर कॉंग्रेस का दबदबा कायम हुआ और 1993 और 1998 में कॉंग्रेस के माधव सिंग ध्रूव विधायक चुने गए और अविभाजित मध्यप्रदेश में मंत्री रहे लेकिन कॉंग्रेस की इस जीत के सिलसिले को भाजपा की महिला प्रत्याशी पिंकी शाह ने बर्स 2003 में तोड़ा और उन्होंने पूर्व मंत्री माधव सिंग ध्रूव को शिकस्ठ दे दी हाला कि 2008 में उन्होंे कॉंग्रेस की अंबीका मरकाम से हार का सामना करना पड़ा चुनाव जीतना है, सभी कारकरतना काफियोट साहिद है और निस्षित है कि चुनाव जीतेंगे भी उसके बाद यहां छेतर का जो भी विकास बचा हुआ है उसको आगे बढ़ाने का काम करूँगी हमारी इधाईक जी लक्षमी दुरूजी ने भी बहुत काम किया है अपने सरकार रहते हुए और जो भी काम अधूरे उन्होंने छोड़ा है उसको आगे मैं करने का प्रयास करूँगी बहराल 2008 के बाद राजनीतिक समी करण देखी तो पिछले चुनाव में जनता परिवर्तन करते आ रही है भाजपा और कॉंग्रेस दोनों ही दलों ने पूरू विधायकों को टिकर दी है अब देखना यह दिल्चस्प होगा कि जनता किसे अपना प्रतिनीधी चुनती है ब्यूरो रिपोर्ट टीवी 24 प्रदेश में चुनावी शंखनात के बाद सीरूंज के कॉंग्रेस प्रत्याशी गगनेंदर रगवन्शी ने नामंकन फॉर्म भरा है इस दोरान गगनेंदर रगवन्शी के साथ बड़ी संख्या में समर्थक मौजूद रहे वही जगा जगा पर उनका पुछ प्रुश पर वर्षा कर स्वागत किया गया इन सभी तमावी मुद्दो को लेकर हमारे सम्वाद दाता ने कॉंग्रेस प्रत्याशी गगनेंदर रगवन्शी से खास बात चीत की कौंगरेस पर्तियाशी गंगेंदर रगवणशी ने आज फार्म भरा है यहां पर आके शुब महुरत में उन्होंने अपना नामंगन दाखिल किया है हमारे साथ पर्तियाशी गंगेंदर रगवणशी जी मौझूद है के बहुत जाद है किसान बाई के लिए लाएgal पानी और विवेस्टा डेम इनके लिए बहुत जाद है और बैपारी भाईयों के लिए सुविदा जो हैना सुरिक्चा की सुविदा और उनकी बाजार में जो उन्हें दिक्कता थी उन चीजों के लेकर हम देखेंगे एक मर्द की सफलता के पीछे गोरत का हाथ होता है यह परचलित बात है हमारे साथ इस समय उनकी पतनी भी मौझूद है जो कदम कदम पर उनके साथ है कैसा लग रहा है आपको विदान सबस्वा चुनावब नजदीख है अब परचार के लिए आप दर बहुत अच्छा क्या कह हराएंगे जो है ना हमर्ज इस बार कम से कंग्रेश का प्रितियासी इस बार का मुकाबला बड़ा दिल्चस पे को कि ये चुनाओ जो ये ठिकेट हुआ है सर्वे पे हुआ है एक तरफ परिवारवाद है परिवारवाद की बात करती थी हम पूरा सुरोंज लटेरी देख रहाद 40 साल से की परिवार को टिकेट मिला अब देख सकते हैं कि प्रतियासी के घोसेत होते ही कांग्रेश सुरोंज विदान सवा की जीत सुनिच्चित हो चुकी है क्योंकि जेब परिवार का बालक है जिसने किसान से गरीवी से उठकर के इस पारिटी में बर्चल कर इससलिया और पारिटी ने उसके लिए मौकर दिया और किसानों की हमदर्दी को जाना समझा तो निच्चिती इस बार कांग्रेश पारिटी सुरोंज लेटेगी बिदान सवा में अपना पर्चम लहराएगी मद्परदेश में जैसे जैसे चुनाव की तित्या नजबीक आ रही है वैसे वैसे चुनावी हलचल भी अब तेज हो गई है आज कांग्रेश के उम्मीदबार गगेंदर रगवनशी ने यहाँ पर नामांकर पत्र दाखिल किया है इस दोरान उनके साथ बारे जंक्या में उनके समर तक मौझूद रहे बद्धवार को बिजेपी 36 गण में चौथी और अन्तिन सूची जारी कर दी बिजेपी हाई कमान ने चार सीटों पर प्रत्याशियों का एलान किया है अंबिकापुर से राजेश, अग्रवाल और बेमेतरा से दिपेश, साहु को टिकट दिया गया है वहीं बेलतरा से सुशांत, शुकला और कस्डोल से धनी राम, धीवर को प्रत्याशी बनाया है 36 गण विधान सभाचुनाव के लिए JCCJ ने आज 11 उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट जारी की जिसमें प्रेश नगर से जगललाल दिहाती, पाली ताना खान से छटरपाल सिंग कवर, कोटा से डॉक्टर रेणू जोगी, बिलासपूर से अखिलेश पांडे, मस्तूरी से चान्दमी भरद्वाज, अगलतरा से डॉक्टर रिशा जोगी जैजेपूर से टेक्चन संद्रा, कस्दूल से बाबा मनहरण, रायपूर ग्रामीड से मनोश बंजारे, गुंडर देही से राजेन्र कुमार राय और भिलाई नगर से जहीर खान के नाम शामिल है 36 गड़ विधान सभा चुनाओं में किसी भी पार्टी से सिंधी समाज का प्रत्याशी नहीं मिलने पर रायपूर सिंधी समाज में आक्रोश है समाज के लोगों ने तेली बांधा सिंधी धर्मशाला में एक बैटक लेकर रायपूर उत्तर विधान सभा सीट से अपना नर्दली प्रत्याशी उतारने का फैसला लिया है नर्दली प्रत्याशी के तोर पर सिंधी समाज से आने वाले और वर्तमान के कॉंग्रेस पारशद अजीद कुक्रेजा चुनाओ लड़ सकते हैं आपको बता दे कि अजीद कुक्रेजा ने कॉंग्रेस में रायपूर उत्तर विधान सवा सीट से टिकट के लिए दाविदारी की थी लेकिन कॉंग्रेस पारटी के तरफ से उन्हें टिकट नहीं दी गई सिंधी समाज जो है वो हर चीज में सक्सम रहा है और ऐसा कभी नहीं हुआ कि सिंधी समाज को इस तरीके से उपक्षित किया गया हो यह पहली बार हुआ है कि दोनों ही बड़ी पार्टियों ने सिंधी समाज से किसी भी प्रत्याशी को ठिकट नहीं दी है उस जना अकरोश को लेकर ही आज यहां पर समाज की बैठक हुई है और समाज की इस बैठक में यह तैय किया गया है कि हम जिस तरीके से पार्टियों ने हमारे साथ में अन्याय किया है तो हम अपने प्रत्याशी निर्दली रूप से उतारेंगे और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे यहां से रायपूर उत्तर से पारशद रहे हैं अजीत कुकरेजा साथ उनका नाम बहुमत से सामने आया है कि उनको हम निर्दली प्रत्याशी के रूप में उतारेंगे जिसके लिए कम से कम दस हजार लोगों को लेकर हम रैली भी निकालेंगे विधान सभा चुनाओं को लेकर कॉंग्रेस की राश्ट्री प्रवक्तार रागनी नायक जबलपुर पहुची जहां उन्होंने प्रेसवारता के दोरान भाजपा पर जमकर निशाना साथा उन्होंने कहा कि प्रदेश में भाजपा की सरकार है और इसके हाल बुरे है हुजत हुई है दुख की बात तो यह है कि उनके ही संभागी कार्याले में हाई हाई किनारे लगे रागनी नायक ने कहा कि मध्रप्रदेश विधान सभाचुनाओं में कॉंग्रेस की सरकार इस बार बनने वाली है जहां जनता का भरपूर आशिर्वाद कॉंग्रेस पारिटी के प्रत्याशियों को मिलने वाला है कि दस राज्यों में भाजपा की सरकार है और जहां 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 भी चुना हुआ केवल शिवराज सिंग चौहान ऐसे मुख्यमंति हैं जिनकी इतनी फजीहत कराई केंद्री नित्रतु ने कि चौथी लिस्ट तक नाम रोपके रखा और वो इसी कारण किया कि ये वो लोग भी जानते हैं भाजपा भी जानती है कि शिवराज सिंग चौहान जैसे जैसे बोलेंगे बाहर निकलेंगे उनका नाम और उनकी फर्जी घोशनाओं के बारे में बात होगी वैसे वैसे भाजपा का वोट कटेगा और अगर लिस्ट की बात कर लें तो भया जबलपुर जिले में आठ सीटे कॉंग्रेस ने भी गोशित की एक विरोध का स्वर नहीं सुनाई दिया और यहां से तो प्रदेश टिकेट वित्रण के बाद ही कपड़े भाड़ने और बंदूग चलने की नौबत आ जाती है और मैं तो कहूंगी कि जो महाभारत में संजे की भूमिका थी कि वृतांत बताना है दृष्टांत बताना है क्या-क्या हो रहा है किस-किस जगह वो भूमिका जो मोदी जी के लि प्रदेश कॉंग्रेस मीडिया विभाग के अध्यक्ष केके मिश्रा ने निशा बांग्रे को लेकर बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा कि दलित बेटी निशा बांग्रे ने अपनी जिंदगी और नौखरी को रिस्क पर रखकर राजनीती में आने की खुआश रखी थी सरकार को ये डर था कि वो कॉंग्रेस से चुना लड़ सकती है इसलिए उनका इस्तिफात देर से स्विकार कर उन्हें मानसिक प्रतार ना दी वहीं केके मिश्रा ने सरकार से सामने आकर निशा बांग्रे से माफी मांगने की बात कही है और हम उम्मीद करेंगे कि उन्होंने जो पथ चुना है उसको इमानदारी से पालन करें अब वो कौन सी पार्टी से लड़ेंगी उनका विवेख है हमारी पार्टी उनको लेकर क्या निड़े लेगी वो हमारे सीनिय लिडियों का विवेख है वगर में उनके उज्वल वविश्च की कामना करते हुए मौझूदा सरकार से और मुक्यमन्दी जी से आगरा करना चाहूंगा कि वो निशा बांगरे जी से सावजनिक तोर पर माफी मागे जब आपकी पार्टी का एक अपरादी एक आदिवासी के मुँपर पेशाग करता है तो आप उस पीडित व्यक्ती के पैड़ धोकर फेर फूजन करते हैं और वहीं दूसरी और एक दलीत बहन यदि उराजिनीती का रस्ता पनाती है तो आप उसे पतालित करते हैं राजधानी भुपाल के बिजेपी प्रदेश कार्याले में किंद्री मन्तिरी अरजुन मुंडा ने प्रेस्वारता कर आयोजित किया इस दौरान उन्होंने कहा कि मद्धप्रदेश चुनाव में दलील आधार पर राजनेतिक दल अपनी अपनी बात कर रहे हैं 75 वर्षों तक आदिवासियों को उपेक्षित रखा गया सिर्फ सत्ता के लिए आदिवासियों को हतकंडा बनाया गया जनजाती समाज को बिजेपी मुखिधारा में लाई है आदिवासी भाईयों का विकास सुनिश्चित किया गया है मद्धप्रदेश में कॉंग्रेस सरकार में जनजाती वर की अंदेखी की गई इसलिए कॉंग्रेस को देश भर की जनता ने नकार दिया कॉंग्रेस के वचन पत्र में सिर्फ छलावा हुआ है के इंदर में रहते हुए नीतियों का वादा नहीं निभाया एक सोच सहमती देश का बने मानस बने कि हम वन इलेक्षन वन नेशन का पॉंसेप्ट को लेकर कि यानि कि प्रांत का इलेक्षन और देश का इलेक्षन एक साथ हो मध्यप्रदेश में विंध जनता पार्टी 40 सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है जिसके लिए विंध छेत्र की सभी 30 सीटों पर 27 अक्टूबर को मीदवार घोशित किया जाएंगे नाराणती पार्टी अन्य दलों से भी चुनाव लड़ने के लिए आफर आने की बात कहते हुए कहा कि हमारा मुद्दा सिर्फ विंध प्रदेश ही था जिसको लेकर अन्य दलों ने अपनी सहमती नहीं जताई उसके बाद हमने विंध जनता पार्टी के बैनर पर चुनाव लड़ने का फैसला लिया है बुपाल में पांच उम्मीदवार भी उतारेंगे और पूरे दम खम से विधान सभा का चुनाव लड़ेंगे चल हुआ कपट हुआ धोका हुआ सडेंत्र हुआ धोका करके उसका बिले किया गया और बिंध पूरी तरे उपेक्षित है अरम भह प्रचुन्ड में फिलाल इतना ही आप देखते रहे टीवी 24 नमसकार करके बिले कि अरे आप देखते रहे विधान सलेवी 25 नमसकार